तुझे पता है क्या मैंने समुंदर के पानी में मैंने मर्मेड देखा मर्मेड तुझे को मर्मेड नहीं पता अरे मर्मेड मतलब अरे आदा शरीर मतलब और आदा शरीर मचली का वो मतलब वो मूवीस में दिखाते ना इंगलिश मूवीस में वैसा यार मैं तो मतलब हैसा मतलब मैं शौक में चला गाया था मैं और मेरा बाप अरे मेरे सब मेरा बाप भी था ना अरे कल हम लोग गये थे मच्ची पकड़ने के लिए समून दर की बीचो बीच हमारा बोट लेके अरे क्या बता ओ यार एरे मतलब हम लोग जा रहे थे हमारा बौत आउसा लेके मिला बीच में थे समुन्दर के बीच पेने रे समुन के मतलब बीच बिच ओ भीस थे हाँ क्वा ठीक मतलब पानी पानी हाँ मरमेड यार मरमेड इसी भार आ इळिए यार मरमेड इसे भार आई प्र, मे वे बने, पापा को भालो पापाँ-पा SAPA देखा प्र, इसा लग रहा है मैं जूट बोलो में अबे तु फागा ले क्या। सच में अपता हो यार। सजमें यार। उसकी आखें उसके होट उसके काल… उसक काल। उसका अर्यूह। अर्य भाए इतनी खुब्सूनत भाए इतनी खुब्सूनत! और.. उसके पुछ्च… लग रहे थी पूछ पूछ तुरको नहीं बता कि अरे मर्मेड मतलब उनको प्राइन होती ना पूछ होती है जैसा वो मचली को यह से रहे हैं पूछ बैसे मतला अरे समय ना पैर का जो भाग और बला माचली का माण जूट बोल रहा हूं मैं क्यों जूट बोलू रहा है मैं क्यों जूट बोलू हाँ मैं जानता हूं तुझ जल रहा है ना क्यूंकि तुझे जल परी तुझे देखने नहीं मिली मरमेड तुझे नहीं मिली इसे लिए तुझे जल रहा है ना अच्छा तो इसका मतलब तुझे प्रूफ चाहिए कि मतलब हमारे सामने मतलब वह अरे प्रूफ कैसे मैं तुझे मदू यार मतलब वह वह मर्मेड मतलब भार आई हम दोनों को मतलब देखा हमने उसको देखा और मतलब मैं और मेरा बाप हम दोनों पेले मुझे शौक में मैं चले गए थे तो मर्मेड नीचे चली गई पानी के अंदर तो वह मतलब क्या फोटो में निकाल नहीं पाया है वह सेल्फी वर्मा में तुझे में दिखा देता ना यार लेकिन तुझे यार मेरे उपर भरोसा नहीं एक है तुझे ऐसा लगते कि मैं जूट बूल रहा हट मुझे तेरे से बात मुझे शेली नहीं करनी चाहिती मुझे लगा तुम मेरे उपर तुम इश्वास रखेगा बाकी सब मुझे व्यकूप समझेंगे लेकिन तुम ऐसा निकला यार हट मुझे तुझे बता नहीं नहीं चाहिता आजा चल जा तुझे यसा लगता है ना मैं जूट बोल लूड है भई रहने दे, रहने दे रहने दे छोड़ था ठोड़ना थोड़ भी तुन्हें बोल दिया तुन्हें भेस एसलल्ज दाए ने अभी मुझे तुर्से भी बाद नहीं करनी और एंदा से मैं कोई पीज चीज मैं तुर्से मैं शेरी नहीं में करूंगा जा मर जा